तब कहाँ थे आप जब आप लोग कांग्रेस आरएसएस में काम करते थे? भीम आर्मी चंद्रशेखर भाई ने उसी का फ़ायदा उठा रहे हैं, क्योंकि हमारे खून में है कि बाबा साहब के नाम से, हमारे बहुजन समाज के नाम से हम लोग जान देने के लिए भी तैयार होते हैं। उसी का फ़ायदा हमारे बड़े भाई चंद्रशेखर ने फ़ायदा ले रहा है। बस।
तो प्रदीप जी ये बताइए, आपने भीम आर्मी क्यों छोड़ा और अभी भीम आर्मी में क्यों काम नहीं कर रहे हैं?
पहले मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, साधुवाद। सभी सम्मानित साथियों को जय भीम, नमो बुद्धाय। और मैं प्रदीप कुमार एडवोकेट इलाहाबाद के। मैं 2017 में भीम आर्मी को जोड़ जुड़ा था। भीम आर्मी में जो एक भारत में एक मिशन कार्य करता था, जो बहुजन समाज के साथ कोई भी अत्याचार, कहीं भी अत्याचार होता था या हमारे महापुरुषों के साथ कोई भी छेड़छाड़ करता था प्रतिमाओं के साथ, तो वहाँ हम लोग अपनी टीम के साथ पहुँचते थे और हम लोग अपने युवाओं को लेकर के अपने समाज की आवाज़ उठाने का काम करता था। कहीं भी थाना हो या डीएम के यहाँ हो या एसडीएम के यहाँ हो, हम लोग आंदोलन करके कार्य करता था। साथियों, इसी तरह से दो साल लगातार इसी तरह से कार्यक्रम किया गया और प्रतिदिन कहीं न कहीं और पूरे ज़िले में हम कार्य करता था, पूरे बारह विधानसभा में। और बारह विधानसभा हमारा था हमारे ज़िले में। उसके बाद अन्य ज़िलों में मैं हम काम करता था, जैसे राजस्थान, आगरा, गोरखपुर और गोरखपुर, नागपुर, भोपाल।
जैसे उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिले हैं तो कहीं ना कहीं तो आप पहुँचते थे।
हाँ हाँ, हम हर जगह कार्य करता था और मैं था सिर्फ अपने इलाहाबाद का जिला अध्यक्ष।
हम्म हम्म हम्म
तो जब 2019 में बड़े भाई चंद्रशेखर जी ने कहें कि मैं चुनाव लड़ूंगा बनारस से, और मैं
अच्छा, तो नहीं नहीं, जब चंद्रशेखर जी कहे कि मैं चुनाव लड़ूंगा बनारस से, तो क्या आज़ाद समाज पार्टी निर्माण हो गई थी?
नहीं, अब आज़ाद समाज पार्टी का न निर्माण हुआ था, न कोई पार्टी था, न किसी पार्टी से गठबंधन था, एक सिर्फ मिशन था।
हम्म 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 वो मिशन भा, भीम आर्मी भारत एकता मिशन था।
तो मिशन था। और उस दिन किए जिस दिन मान्यवर साहब का जन्मदिन था, जिस उसी दिन ये लोग चंद्रशेखर भाई ने दिल्ली में,
मान्यवर साहब का जन्मदिन पंद्रह मार्च को था।
हाँ, पंद्रह मार्च को ही वहाँ ऐलान किए कि मैं चुनाव लड़ूंगा बनारस से, जहाँ मोदी चुनाव लड़ेंगे मैं वहाँ चुनाव लड़ूंगा और मैं मोदी को हराएंगे।
अच्छा, चंद्रशेखर जी जो कहे थे कि मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे और मोदी को हराएंगे।
हाँ जी।
अच्छा,
तो हमारे दिमाग में आया कि इसके पास मोदी का एक भी वोट नहीं है न, बड़े भाई चंद्रशेखर के साथ एक भी
हम्म किसके पास नहीं है?
वोट नहीं है मोदी के खिलाफ।
मोदी मोदी का मोदी का वोट एक भी chandrashekhar के पास नहीं है, क्योंकि उनको मानने वाले, उनको चाहने वाले सिर्फ अभी चमार हैं और चमार ही मानते थे उनको, और न उनके साथ पटेल है, न बिंद है, न नुनिया है, न कुम्हार है, न लोहार है, न सोनार है, न यादव है, न छः हज़ार छः सौ तिरालीस जो जातियाँ हम लोगों की है, जो शूद्र जाति की हैं, ये जातियाँ एक भी उनके साथ नहीं।
हम्म। हम्म।
हाँ
नहीं नहीं, फिलहाल अभी जो है मुस्लिम काफ़ी तेज़ी से जुड़ रहा है।
हाँ, तो वो हमारे शूद्र में नहीं आते, ये भी है, हमारे वर्ण में नहीं आते हैं।
हम्म।
हाँ, उनसे कुछ मुसलमान जुड़े हैं।
हम्म।
और दूसरी बात हम अपने दिमाग में रखा कि बाबा साहब का सपना, ये लोग कहते हैं कि बाबा साहब का सपना हम लोग मिलकर करेंगे पूरा।
हम्म।
बाबा साहब का सपना क्या था? यही था कि हम बौद्धिस्ट हों, भारत हमारा बौद्ध हो। ये बौद्ध की बात करते ही नहीं, जहाँ बात करेंगे संविधान की बात करेंगे, ये संविधान है, इसको हमें आपको मानना होगा। अरे हमारा देश ही पूरा संविधान को मानता है, संविधान पूरा देश मानता है, लेकिन ये युवाओं को उखाड़ कर मतलब उत्पीड़ित उत्पीड़ित कर करके और रोड पे ले आ ले आ करके हमारे युवाओं के ऊपर एफ आई आर करवा करके उनको जेल में भेजने का काम करता है। क्योंकि कोई भी हम और क्या और क्या और जहाँ भी देखिए वहाँ हमारे देखिए बाबा साहब के नाम से हमारा समाज, हमारा खून वो है जो बाबा साहब के नाम से जान देने के लिए भी तैयार होता है।
chandrashekhar जी करते हैं जेल में भेजने का काम। हम्म।
वही काम ये कर रहा, उसी का फ़ायदा उठा रहा है।
अच्छा, फायदा कौन उठा रहा है?
भीम भीम आर्मी,
अच्छा, भीम आर्मी के चीफ या भीम आर्मी?
भीम आर्मी chandrashekhar भाई ने उसी का फ़ायदा उठा रहे हैं, क्योंकि हमारे खून में है कि बाबा साहब के नाम से, हमारे बहुजन समाज के नाम से हम लोग जान देने के लिए भी तैयार होते हैं।
हम्म।
उसी का फ़ायदा हमारे बड़े भाई chandrashekhar ने फ़ायदा ले रहा है बस।
हम्म हम्म।
क्योंकि आज वो चीज़ें न करें, जैसे आज तक मैं लगभग दो साल जुड़ा था भीम आर्मी में, कभी भी मंचों पर नमो बुद्धाय नहीं किए हैं chandrashekhar भाई।
कौन नहीं किया है? अच्छा, आरोप लगा रहे हैं कि जब तक मैं जुड़ा था और अब तक भी मैं सुना हूँ और ये सुनने को नहीं मिला है कि chandrashekhar azad उर्फ ravan जो है नमो बुद्धाय नहीं बोलते हैं, टोटल जय भीम बोलते हैं।
तो कैसे पता चले? हाँ, सिर्फ जय भीम बोलेंगे, जय संविधान बोलेंगे और बस।
क्या सच है?
उसके बाद और तमाम महापुरुषों की भी बात नहीं करते और मानव साहब की बात करेंगे। आप ये बताइए, अभी हमारे पास कुछ ऐसे तस्वीरें थे उसी समय जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष विनय रतन जी, वो आरएसएस के साथ या विश्व हिंदू परिषद के साथ उनके तस्वीरें पाए गए।
कौन? राष्ट्रीय अध्यक्ष विनय रतन जी जो भीम आर्मी के हैं।
विनय रतन, विनय रतन जी के हैं। और हाँ, मैं जब उनके पास फ़ोन किया, मैं उनसे प्रश्न किया कि आप उस समय विनय रतन जी या बड़े भाई, आप उस समय क्यों आरएसएस में जुड़े थे?
अच्छा। हम्म।
तो वो कहें कि उस समय हमें जानकारी नहीं थी।
हम्म।
मतलब उनका उम्र लगभग 20 या 21 साल था। और उस समय जब वो आरएसएस में थे, वो जब आरएसएस में थे उनका उम्र 20 या 21 साल था।
उस समय था जब वो आरएसएस में थे। अच्छा,
हम उनसे ये प्रश्न किया कि जब मानव साहब बहुजनों को जगाने की बात करते थे और बाबा साहब ने आपके सहारनपुर में चुनाव लड़े थे, तो इससे सिद्ध होता है कि आपके यहाँ महापुरुषों की बात, मानव साहब का विचार आपके घर में ही नहीं था, आपके बाप के अंदर नहीं था, विनय रतन जी के घर में, क्योंकि उनके घर, हाँ, उनके घर में होता तो आज वो महापुरुषों की बात करते, मानव साहब की बात करते, तो वो कभी आरएसएस में न जुड़ते।
किसके घर में विचारधारा नहीं थी? अच्छा, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं विनय रतन जी। हम्म। हम्म।
क्योंकि आज जैसे मैं, हमारे पिताजी मानव साहब को जाने, उनके मानव साहब की विचारधारा को जानते थे, बहन जी को जानते थे, और तब जाकर हम भी जानना शुरू कर दिए। तो इससे सिद्ध होता है कि उनके पिताजी को भी नहीं जानकारी था कि मानव साहब क्या किए हैं हमारे समाज के लिए,
हम्म। राष्ट्रीय अध्यक्ष विनय रतन जी के पिताजी को जानकारी नहीं थी मान्यवर साहब के बारे में।
नहीं थी तभी ये आरएसएस में जुड़ा था।
अच्छा।
जानते होते तो ये आरएसएस में क्यों जाते।
हम्म।
और दूसरी बात, आज जब ये पार्टी बनाए, पार्टी बना करके बहन जी के, मानव साहब के बहन जी के आवास पे गए, विनय रतन जी, chandrashekhar भाई, तमाम लोग हमारे पास फ़ोन आया कि देखिए बहन जी जो कि मानव साहब ने उनको इतना बड़ा नेता बनाए और उनको एक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए, लेकिन मानव साहब के घर कभी बहन जी उनके परिवार से मिलने नहीं गई।
कौन गया था?
लेकिन देखिए बड़े भाई chandrashekhar ने उनके घर तुरंत गए मिलने। तो मैं उनको तुरंत कहा, जैसे कुछ लड़के हमारे पास संदेश आता था तो जो, तो मैं तुरंत उनको कहा कि जब मानव साहब ने बहन जी के पास गए, उसी उम्र के उनके पास भी बहन थे, उसी उम्र के उनके पास भी उनकी बहन थी।
ये कौन कह रहा था? हम्म। हम्म। हम्म।
आज वो चीज़ बहन जी के अंदर जो देखें, वो चीज़ उनके बहन में दिखा होता तो दूसरी बहन खोजने का काम न करते मानव साहब।
हम्म।
तो इससे सिद्ध होता है, इससे सिद्ध होता है कि उनको खुशी था कि हम शादी करें। और उनके मानव साहब सिस्टर मानव साहब ने जान गए कि हमारी बहन शादी करेगी, बच्चे पैदा करेंगे, परिवार विकास करेंगे, मतलब शादी विवाह करके अपना परिवार देखेंगे।
हम्म।
वो चीज़ उनके बहन के अंदर भावनाएं थी। आज जब पूरे परिवार से पैदा करने के बाद बच्चे से आ गए या राजनीति करने की बात करती हैं बहन बहन जी उनके मानव साहब की की बहन।
कौन राजनीति बात करते हैं? हम्म। कांशीराम साहब की बहन। अच्छा।
तो अब दूसरी बात, जब हम कहें कि अब ये बताइए, मानव साहब ने बहन जी को खोजा, उनको पता था कि बहन जी में वो क्रांतिकारी है जो कि अपने समाज को पूरा परिवार अपने बच्चे के जैसा सींचने का काम करेंगे, अपने पूरे बहुजन समाज पार्टी जितने पदाधिकारी रहेंगे, जितने प्रत्याशी होंगे, जितने समाज में जुड़े होंगे, सभी को सींचने का काम करेंगे। इसलिए मानव साहब ने बहन जी के पास जा, जाने का काम किए थे, इसलिए अपनी बहन को नहीं नेता बनाए ना, इसलिए तो उनसे नहीं कहे।
हम्म। हम्म।
अब ये लोग क्या करते हैं कि अब हम मानव साहब घर जा करके अब समाज में और बहन जी के प्रति नफरत पैदा करने का काम करते हैं चंद्रशेखर भाई ने, क्योंकि तभी इनकी बातें आ रही ना कि मैं चंद्रशेखर के चंद्रशेखर भाई ने कह रहे हैं कि मैं मानव साहब के घर गया, मानव साहब के सिस्टर से मिला, तब कहाँ थे आप जब आप लोग कांग्रेस आरएसएस में काम करते थे?
नफरत कौन पैदा कर रहा है? चंद्रशेखर। हम्म। तो आरएसएस में चंद्रशेखर लोग काम करते थे।
नहीं, उनको तो उनका फोटो तो नहीं था, लेकिन चंद्रशेखर भाई राष्ट्रीय अध्यक्ष तो था ही, फोटो मेरे पास आया है विनय रतन जी का।
अच्छा, विनय रतन।
हाँ, और दूसरे
विनय रतन जी जो है आ, पहले आरएसएस में काम करते थे, लेकिन अब जो है भीम आर्मी में काम किए, उसके बाद अब आज़ाद समाज पार्टी में आ गए हैं, ये इनका कहना है।
क्योंकि उसके पहले जब मैं जुड़ा था तो उसके पहले ही चंद्रशेखर ने जब जेल में थे, हम उस समय उनको आंदोलन करके जंतर मंतर पर मैं आंदोलन किया, हमारी पूरी इलाहाबाद की टीम गई, वहाँ आंदोलन किया, बाहर निकालने का काम किया गया।
हम्म।
उसके बाद आए रोड पर और जब बाहर निकले बस राजनीति करने की बात करने लगे। उसके बाद पहले ये करते थे ना मैं कभी झुका हूँ, ना कभी बिका हूँ, ना कभी राजनीति किया हूँ, ना करूँगा।
हम्म।
अब डायरेक्ट राजनीति की बात करते हैं।
उन्होंने तो ये भी कहा था कि मैं पार्टी कभी नहीं बनाऊंगा।
हाँ, मैं पार्टी भी कभी नहीं बनाऊंगा। और दूसरी बात, कुछ ऐसे वीडियो आए हैं हमारे पास जो उसमें कहें कि मेरे नाम के आगे कोई भी रावण लिखेगा उसके ऊपर सख्त कार्रवाई किया जाएगा, उसके ऊपर एफआईआर किया जाएगा। अब देखिए, अब
नहीं, पहले तो ये शौक से रावण कहते थे।
अब, अब तो शौक से रावण कहते हैं, अब शौक से कहते हैं कि मैं रावण हूँ।
हम्म।
और पहले क्या कहते थे, कोई नाम के आगे रावण लगाएगा उसके ऊपर मैं एफआईआर कराएंगे। इससे सिद्ध होता है इनका कोई भरोसा नहीं है, कोई बात की कीमत नहीं है, कब कहाँ क्या कह देंगे और क्या कर देंगे।
हम्म।
अब बताइए, आप कह रहे हैं कि मैं चुनाव लड़ूंगा, मैं बीजेपी को हराऊंगा उत्तर प्रदेश में। अब बताइए, इनसे पूछा जाए कि बीजेपी के वोट कितने हैं आपके पास, एक भी वोट दिखा देंगे तो जो कहेंगे तो सर थाट जाएंगे, हम फिर पुनः पार्टी में हम घुस जाएंगे उनके आज़ाद समाज पार्टी में।
हम्म।
एक भी बता दें कि हाँ ये बीजेपी का नेता था, ये आया है हमारे में, और कहता कि आ, हम सिर्फ ओबीसी की बात करेंगे या एससी की बात करेंगे, मुसलमानों की बात करेंगे। मुसलमानों के भी तो अलग धर्म है
हम्म। कौन सा धर्म है उनका जो मुस्लिम धर्म है?
भाई। भाई मुसलमान मुस्लिम भी तो है, मुस्लिम धर्म में भी कहीं भी कोई भी बात होता है, जैसे अब हमारे हिंदू का धर्म है, ब्राह्मण भाई हिंदू धर्म है, उसी तरह मुस्लिम धर्म है, तो हमारा धर्म जो है उसका धर्म की बात ही नहीं करते कि हमारा धर्म क्या है, उसका भी तो बात होना चाहिए।
आ, जो आप धर्म की बात करना चाहते हैं, क्या बौद्ध धर्म की बात करना चाहते हैं?
हम बौद्ध धर्म की बात करना चाहते हैं, क्योंकि हमारा पूरा भारत, मेरा उत्तर प्रदेश पूरा बुद्ध में है। भारती भारत आज सुप्रीम कोर्ट से लेकर के हाई कोर्ट से लेकर के आप पूरा राष्ट्र चिन्ह से लेकर के पैसे से लेकर के हर जगह आप बौद्ध निशान पाएंगे, बौद्धिस्ट पाएंगे, लेकिन हमारे आपके बीच में बौद्ध नहीं है, बस यही अंतर है। बाबा साहब ने इतना तो करके चले गए कि पूरे भारत को बौद्ध में बना के चले गए हैं। हम वहाँ बौद्धिस्ट हैं, क्योंकि पैसे में भी अशोक सम्राट चिन्ह पाएंगे, स्तंभ पाएंगे।
नहीं, मेन कारण जो था भीम आर्मी छोड़ने का, वो मेन कारण क्या था?
मेरा उद्देश्य यही था, क्योंकि हम उनका सिर्फ एक मिशन से और एक क्रांतिकारी और एक विचारधारा से जुड़ा था, न कि मैं राजनीति करने के लिए।
हम्म हम्म
आज मैं बहुजन समाज पार्टी का वोट दूंगा।
अच्छा, आप जो है अब बहुजन समाज पार्टी को समर्थन करते हैं, वोट देते हैं?
हाँ, बहुजन समाज पार्टी भाई हमारे बस में, हमारे खून में है।
हम्म
हमारे महापुरुष और हमारे मानव साहब के वो बनाया हुआ घर है। हम नालायक नहीं है कि जो मानव साहब बनाया हुआ घर को बिगाड़ दूं। मैं उनका अच्छे सिपाही हूँ, इसलिए हम बनाने और सींचने का काम करूँगा। बहन जी पचवा बार मुख्यमंत्री बनाने का काम करूँगा।
आप साहब मान्यवर कांशीराम साहब की बात करते हैं।
जी।
मान्यवर कांशीराम साहब जो है पंद्रह पचासी का एजेंडा लेकर चलते थे, लेकिन आज जो है बहुजन समाज पार्टी पंद्रह पचासी की बात ना करके सर्व समाज जो है जोड़ रहे हैं, बहुत तेज़ी से सर्व समाज जुड़ भी रहा है। इस पर क्या नज़र डालते हैं आप?
देखिए, मानव साहब ने उस समय मिशन की बात करते थे, जो पंद्रह पचासी की बात थी उस समय मिशन थी। क्या मानव साहब थे तो बीजेपी से गठबंधन नहीं हुआ था? हुआ था ना। मानव साहब थे तो तभी बीजेपी से गठबंधन हुआ। मानव साहब थे तभी कांग्रेस था सपा से गठबंधन हुआ। देखिए, जब राजनीतिक बात करेंगे तो सर समाज सर को लेकर चलना हो। पूरे उत्तर प्रदेश में पूरे मानव साहब महापुरुषों के नाम से जिला, तहसील और विधानसभा नाम किया गया, सभी महापुरुषों के नाम से, सभी महापुरुषों के नाम से कॉलेजें बनाई गई, सभी महापुरुषों के नाम से स्कूलें बनाए गए, सभी महापुरुषों के नाम से ज़िले बनाए गए, हर चीज़ें हुई है सभी महापुरुषों के। पूरे उत्तर प्रदेश आप बौद्ध में है, सभी महापुरुषों के नाम से है।
कभी कभी जो है सुनने को मिलता है और ट्विटर पे लगातार जो chandrashekhar के विरोधी हैं वो लगातार कहते हैं कि ये आरएसएस की बी टीम है chandrashekhar azad की, क्या ये सही बात है?
बात सही है। आप कहेंगे फलाने को मैं ख़त्म कर दूंगा चुनाव लड़ के, तो आप बताइए आप हमारा वोट काटेंगे इनका वोट काटेंगे?
अच्छा,
तो इससे सिद्ध होता है कि बीजेपी का वोट प्लस करेंगे और बसपा का वोट माइनस करके बीजेपी का पुनः सरकार बनाने का काम करेंगे।
नहीं नहीं, बीजेपी का पुनः सरकार जो है कौन बनाएगा?
चंद्रशेखर भाई ने बनाने की बात करेंगे क्योंकि वो चुनाव उत्तर प्रदेश में लड़ेंगे।
जो चंद्रशेखर जो आज़ाद समाज पार्टी के मुखिया हैं।
हाँ, आज़ाद समाज पार्टी जब यहाँ चुनाव लड़ेगी वो सिर्फ सिर्फ हान पहुँचाने का काम करेगा तो बसपा को, बसपा का हान पहुँचाएंगे।
हम्म, अच्छा अच्छा।
बसपा खान जब पहुँचेगा तो सपा बीजेपी निकलने का काम करेगा।
अच्छा, बहुत लोग ये भी कहते हैं जो है चंद्रशेखर जो है सपा और बसपा को ही टारगेट करते हैं, कांग्रेस को टारगेट नहीं करते हैं, क्या कारण है इसका?
हाँ, ये भी बात सही है।
हम्म, क्या लगता है, क्या सोचे?
देखिए, कांग्रेस गई तो बीजेपी आई, बीजेपी गई तो कांग्रेस आए, ये दोनों भाई भाई हैं और ये दोनों भाई का एक वो है आज़ाद समाज पार्टी।
हम्म हम्म हम्म। इनका कहने का मतलब ये है भाजपा और कांग्रेस की बी टीम जो है आज़ाद समाज पार्टी है, क्या सही बात है?
जी, ये बात सही है क्योंकि ये दोनों की बात नहीं करेगा, इनके जितने कार्यकर्ता हैं बसपा की बात करेंगे, बहन जी ये कर दी वो कर दी, बहन जी ये नहीं की वो नहीं की।
हम्म
जो चीज़ें अन्य पार्टियों के कार्यकर्ताओं के द्वारा सुनी जाती थी, आज आज़ाद समाज पार्टी वही काम कर रहा है।
अच्छा अच्छा।
आज़ाद समाज पार्टी के जितने कार्यकर्ता हैं सब मानव साहब और बहन जी पे उंगली उठाने का बात काम करते हैं।
नहीं, मानव मानवर साहब पर उंगली उठाते हैं, लेकिन कहीं कहीं जो है बहुजन समाज पार्टी के समर्थक या बहुजन समाज के युवा भी चंद्रशेखर पर उंगली उठाते हैं और कहते हैं कि बहुजन समाज के युवा को बरगला रहे हैं, उन पे एफआईआर करवा रहे हैं, मुकदमा करवा, उनकी ज़िंदगी ख़त्म कर रहे हैं, क्या नज़र है इस पर?
हाँ। जी जी जी। हाँ, ये बात सही है क्योंकि हमारे ऊपर खुद एफ आई आर हुआ।
हाँ। अच्छा, आपके ऊपर भी?
जो युवाओं को कहीं भी आंदोलन करा देंगे, अपना बेहोश होकर के आई सी यू में जाएंगे। आई सी चंद्रशेखर भाई ने, चंद्रशेखर भाई ने यही काम करते हैं।
नहीं, बेहोश कौन होता है? अच्छा।
कहीं भी आंदोलन होगा, कहीं भी कार्यक्रम होता, क्रांति मतलब जो जुनून वाली बातें आएंगी, अपना डायरेक्ट गिर जाएंगे, बेहोश हो जाएंगे।
नहीं, अच्छा, आप क्या लगता है कि आप बहुजन समाज पार्टी से कोई पदाधिकारी हैं या कार्यकर्ता हैं?
मैं कोई भी पदाधिकारी नहीं हूँ बहुजन समाज पार्टी का, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी हमारा घर है।
अच्छा, घर है।
मैं उस घर उस घर का एक सदस्य हूँ, एक बच्चा हूँ।
हम्म, तो अब की बार जो है पांचवी बार बहन mayawati को सरकार में लाएंगे आप।
जी जी।
अच्छा, देश में महंगाई, बेरोजगारी और शिक्षा पर देखा जाए तो देश के युवाओं को क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, बीजेपी सरकार ने पूरे उत्तर प्रदेश नहीं पूरे भारत को बर्बाद कर दिया है, क्योंकि जिस तरह से ये रोज़गार देने की बात किया था उसी तरह से रोज़गार छीनने का काम किया है।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि जो हमारे बहन, हमारे भाई, हमारे बहन बेटियां जो बम्बई, सूरत, दिल्ली जा कर के काम करते थे तमाम कंपनियां में, चाहे दस हज़ार या आठ हज़ार में काम करते थे, कुछ भी होता था वहाँ अपना जी खा लेते थे।
अच्छा।
और ये बीजेपी सरकार ने आ कर के वो भी छीनने का काम किया, जो कि पहली बार आज़ादी के बाद अंग्रे-, इसके पहले अंग्रेज भी थे, मुग़ल भी राज किए हमारे भारत में, लेकिन हमारी बहन बेटियां का डिलीवरी कभी रोड पे नहीं हुआ है।
अच्छा।
बीजेपी सरकार ने एक ऐसा नया इतिहास बनाया, क्योंकि आज़ादी के बाद भी डिलीवरी होने का आ, हमारी बहन बेटियों का डिलीवरी रोड पर हुआ इस बार।
अच्छा।
क्योंकि कुछ लोग ऐसे पाखंडवाद विचारधारा और मोदी के भक्त लोग कहते हैं कि बीजेपी का राज न होता और मोदी जी न होते हमारा देश कब से ही ख़त्म हो गया होता इस कोरोना के महामारी में। तो मैं कहता हूँ फर्स्ट लॉकडाउन से लेकर के आज तक मैं मास्क नहीं लगाया, मैं क्यों नहीं ख़त्म हुआ? मैं आज तक मास्क नहीं लगाया और न मैं आज तक सुई लगवाया हूँ इनका। ये क्योंकि कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि आपको भारत में रहना है तो ज़रूर आपको सुई लगवाना है। तो मैं कहा कि भारत से डर है, भारत के नेताओं से डर है, बीजेपी सरकार से डर है, न कि कोरोना से। आपके कहने का मतलब कहने ऐसा बात है।
आपके कहने का मतलब है कि इस देश में कोरोना नाम का कोई वायरस नहीं था और ये सब जो है एक जुमलाबाजी है।
नहीं नहीं, कोई वायरस नहीं था, जुल्माबाजी थी, क्योंकि हमारे देश को गुलाम बनाने का बात किया करते थे ये लोग, गुलाम बनाए और बना दिए। और ओबीसी एससी एसटी जितने भी थे उनको अभी पता नहीं चला कि हमारे देश में, हमारे देश को कितने पीछे लेके गए ये लोग। बीजेपी सरकार, इसमें सभी ओबीसी का हाथ है, क्योंकि ओबीसी उनको वोट दिया। अहिर चमार या, या, यादव चमार वोट नहीं किए, वो तो ये बर्बाद होने में जो देश हमारा बर्बाद हुआ, हाँ चमार और सिर्फ यादव का हाथ नहीं है और सारी जातियों का हाथ है इसमें।
अच्छा।
हम्म।
जिस तरह से आपने सुना कि chandrashekhar के जो मिशन था, chandrashekhar का जो उनका भीम आर्मी भारत एकता मिशन था, वो आज़ाद समाज पार्टी में आ गया। वहीं जो है इलाहाबाद के पूर्व जिला अध्यक्ष भीम आर्मी के जिला अध्यक्ष प्रदीप जी इस्तीफा दिए, उसका कारण क्या था आपने सुना और देखा। इसी के साथ हमें फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर को फॉलो करें, चैनल को देखते रहें, चैनल सब्सक्राइब।